SBI card Android app का पासवर्ड जानने के लिए आपको इस वीडियो को देखना होगा। यदि आप क्रेडिट कार्ड यूज करते हैं एसबीआई का तो आसानी से आपको password forgot करने की जरूरत पड़ी होगी। दोस्तों, इस वीडियो को देखकर आप आसानी से नया पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। सबसे पहले SBI card application को प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और इसको ओपन करें। ओपन करने के बाद इस तरह का एसबीआई का लोगो दिखाई देता है। SBI card ओपन करते ही इसके बाद इस तरह का इंटरफेस दिखाई देता है। यदि आप यूजर नेम फॉरगेट करना चाहते हैं तो यहाँ से करेंगे। वही password forgot करने के लिए फॉरगेट लॉगिन डिटेल्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस दिखाई देता है। सबसे पहले आपको यहाँ पर कार्ड नंबर दर्ज करना होगा। कार्ड नंबर डिटेल्स दर्ज करने के बाद जनरेट ओटीपी के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए मैं सभी डिटेल्स दर्ज कर दिया हूँ, जैसे कि card number, CVV number, date of birth. सभी दर्ज करने के बाद जनरेट ओटीपी के बटन पर क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी प्राप्त होगा। बॉक्स में ओटीपी दर्ज करने के बाद कंफर्म बटन पर क्लिक करें। यहाँ पर इस तरह का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आपको पासवर्ड क्रिएट करने के लिए कहा जा रहा है। न्यू पासवर्ड यहाँ पर क्रिएट करना है। इसके बाद कंफर्म पासवर्ड यहाँ पर क्रिएट करना है। आप इस तरह का पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। कैपिटल एल ए या स्टार लगा सकते हैं इस तरह से। वन टू इस तरह से नंबर लिख सकते हैं। यहाँ पर देखिए पासवर्ड दर्ज कर दिया हूँ। आगे बढ़ने के लिए अपडेट पासवर्ड के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए एक मैसेज शो हो रहा है, you have updated your password for your SBI card online account login now to get started. यहाँ पर मैसेज दिखाई दे रहा है। Take me to login button पर क्लिक करके आसानी से लॉगिन कर सकते हैं। इस तरह से आसानी से SBI card का इस्तेमाल करके आप SBI card app का password forgot कर सकते हैं। इस वीडियो से संबंधित कोई भी सवाल हो, सुझाव हो तो comment बॉक्स में बताएं। मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद।